हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आपका पुनः आज के इस नए वीडियो में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ मैथ्स एनसीईआरटी का अध्याय एक वास्तविक संख्या की प्रश्नावली एक दशमलव तीन की हम उदाहरण नौ, दस और ग्यारह को सोल्व करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और इन सवालों को समझने का प्रयास करिएगा और घर पर प्रैक्टिस करके देखिएगा। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझाने वाला हूं। तो चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको उदाहरण नौ दिया है, सिद्ध कीजिए कि करनी तीन एक अपरिमेय संख्या है, है ना। तो यहाँ पर आपको कहा जा रहा है कि यह क्या है, अपरिमेय संख्या आपको यहाँ पर सिद्ध करना है। तो सबसे पहले आप समझिए कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या हम किसे कहते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, परिमेय संख्या हम उन संख्या को कहते हैं जिन्हें हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, और अपरिमेय संख्याएं हम उन संख्याओं को कहेंगे जिन्हें हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते हैं, जहां ए और बी क्या है, पूर्णांक है। तो हम इन टाइप के सवालों को हल करने के लिए क्या करते हैं, हम मान लेंगे कि जो आपको संख्या दी रहती है हम उन्हें सबसे पहले मान लेते हैं कि वे परिमेय संख्या है, और यदि उनका विरोधाभास हमें प्राप्त हो गया तो यह सिद्ध हो जाएगा कि वह अपरिमेय संख्या है। तो आइए हम इस सवाल को सोल्व करते हैं। यहाँ पर हमें दिया है करनी तीन एक अपरिमेय संख्या है, तो हम यहाँ पर लिखते हैं मान लीजिए कि करनी तीन एक परिमेय संख्या है, है ना। हमने मान लिया कि करनी तीन एक परिमेय संख्या है। यदि हमें विरोधाभास प्राप्त होगा मतलब करनी तीन क्या होगी, अपरिमेय संख्या कहलाएगी। तो मैंने आपको बताया था परिमेय संख्या यदि है तो हम उसे पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर करनी तीन को परिमेय संख्या माना है, मतलब कि हम करनी तीन को पी बटे यानी कि ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां ए और बी क्या है, से अभाज्य पूर्णांक है तथा बी का मान जीरो के बराबर नहीं हो सकता। अब आप समझिएगा से अभाज्य पूर्णांक या फिर से अभाज्य संख्या हम किसे कहते हैं, है ना। तो आप, मैं आपको रफ में समझाता हूँ। मान के चलिए, मान के चलिए ए बटे बी क्या है, से अभाज्य संख्या है, है ना। ए बटे बी एक संख्या है।
तो से अभाज्य संख्या में जो संख्या होती है उसका भाग स्वयं के द्वारा या फिर एक के द्वारा ही जा सकता है, किसी और अन्य संख्या के द्वारा नहीं जा सकता है। जैसे कि हमने यहाँ पर लिया है ए बटे बी, तो यहाँ पर जो ए का भाग है वह स्वयं के या फिर एक के अलावा ही जा सकता है भाग, या फिर बी का जो भाग है वह भी स्वयं के या फिर एक के द्वारा ही जा सकता है, इसके अलावा कोई भी अन्य संख्या का भाग नहीं जा सकता है। दूसरे उदाहरण के तौर पर आप यहाँ पर देखिए, हमने एक सहभाज्य संख्या ली है एक बटे दो, तो यहाँ पर जो एक का भाग है, एक का भाग स्वयं के या फिर एक के अलावा ही जा सकता है, और जो दो का भाग है, दो का भाग भी स्वयं के ही या फिर एक के अलावा ही जा सकता है, किसी और अन्य संख्या के द्वारा इसका भाग नहीं जा सकता है। तो इस प्रकार की संख्या को हम सह अभाज्य संख्या या फिर पूर्णांक कहते हैं। तो आइए अब हम करते क्या है, अब हम इन दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो करनी तीन का हम वर्ग लिखेंगे बराबर से ए, ए का वर्ग, ए का वर्ग, बी का वर्ग, बी का वर्ग। तो यहाँ पर आप समझिएगा करनी तीन का वर्ग मतलब करनी तीन गुणित करनी तीन, तो करनी तीन गुणित करनी तीन बराबर से होता है तीन, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन बराबर से ए का वर्ग बटे बी का वर्ग का जैसा का वैसा ही रहेगा। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर तिर्यक गुणा कर देते हैं। तो देखिए ए स्क्वायर यहाँ पर है और इसके बटे में एक है, तो ए स्क्वायर का जब एक से गुणा होगा तो क्या होगा, ए स्क्वायर आएगा, और जब बी स्क्वायर का तीन से गुणा होगा तो क्या आएगा, तीन बी का वर्ग। अब हम यहाँ से बी वर्ग का मान निकाल लेते हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे बी वर्ग बराबर से, यहाँ पर ए वर्ग है बराबर के इस साइड तीन है, इधर आकर वह बटे में हो जाएगा, यानी कि ए स्क्वायर के बटे में तीन आ जाएगा। तो हम इसे समीकरण एक नाम दे देते हैं। यहाँ पर बी स्क्वायर बराबर से ए स्क्वायर बटे तीन आ गया है, यानी कि जो ए स्क्वायर है वह तीन से विभाजित होता है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं यहाँ ए स्क्वायर तीन से विभाजित है। किंतु एक और प्रमेय होता है, है ना, एक प्रमेय के अनुसार है ना, कि यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है तो ए स्क्वायर का मूल मान यानी कि ए भी तीन से विभाजित होगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे प्रमेय से ए, ए भी तीन से विभाजित होगा। इतना आपको क्लियर हो गया है। अब हम क्या करते हैं, हम मान लेते हैं, हम यहाँ पर लिखेंगे माना, हम a बराबर से तीन सी मान लेते हैं। अब हम इस a के मान को समीकरण दो में, समीकरण एक में रखकर देखते हैं। तो a का मान हमें दिया है तीन सी, यहाँ पर समीकरण एक है ए स्क्वायर बराबर से तीन बी का वर्ग। तो यहाँ पर हम मान रखते हैं ए का, तो ए का मान हमें दिया है तीन सी का हो जाएगा वर्ग बराबर से ये जैसा का वैसा ही रहेगा। तो यहाँ पर तीन का वर्ग क्या होता है नौ, और सी का वर्ग कितना होता है, सी का वर्ग सी का वर्ग ही होता है, और ये जैसे का वैसा। अब हम यहाँ से सॉरी हमें यहाँ पर है ना तीन बी स्क्वायर जैसा का वैसा रहेगा और यहाँ पर भी तीन बी का वर्ग जैसा का वैसा रहेगा। अब हम यहाँ से सी वर्ग का मान निकाल लेते हैं। तो सी वर्ग लिखा हमने बराबर से तीन बी का वर्ग, यहाँ पर जो नौ है बराबर के इस साइड है, इधर आने पर भी बटे में हो जाएगा, मतलब कि तीन बी का वर्ग बटे नौ हो जाएगा। अब देखिए सी वर्ग का मान क्या आ गया, तीन वर्ग, तीन बी का वर्ग बटे नौ, यानी कि जो बी वर्ग है, है ना, यहाँ पर हम नौ को तीन से काट सकते हैं, तो तीन तिया कितना होता है नौ, तो सी वर्ग बराबर से कितना आ गया बी स्क्वायर बटे तीन, यह आ गया समीकरण दो, मतलब कि बी स्क्वायर तीन से विभाजित है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ जो बी स्क्वायर है तीन से विभाजित है, और प्रमेय के अनुसार यदि बी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो बी भी तीन से विभाजित होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, है ना, आप यहाँ पर देख सकते हैं से अभाज्य संख्याएँ होने की शर्त क्या थी कि उस संख्या का भाग केवल उस संख्या से या फिर एक से ही जा सकता है। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ए है, ए जो संख्या है उसका भाग तीन से जा रहा है, है ना, ए का भाग तीन से जा रहा है, मतलब कि ए और एक के अलावा भी अन्य गुणनखंड यहाँ पर है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बी का भाग तीन से जा रहा है, यानी कि बी के गुणनखंड बी और एक के अलावा तीन भी है। तो यहाँ पर जो सह अभाज्य संख्या है उसकी शर्त यहाँ पर सिद्ध नहीं हो रही है, मतलब कि ए और बी क्या है, से अभाज्य पूर्णांक नहीं होंगे। तो हम यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक ब दो से ए और बी से अभाज्य संख्याएँ नहीं है क्योंकि इनका उभयनिष्ठ गुणनखंड तीन है, है ना। मतलब कि यहाँ पर जो उनका गुणनखंड है, है ना, इन दोनों का उभयनिष्ठ है यानी कि कॉमन है। तो यहाँ पर देखिए यदि ये सेवाज्य संख्या नहीं है तो यहाँ पर परिमेय अपरिमेय संख्या है ना, परिमेय संख्या की शर्त जो है वे संतुष्ट नहीं होती है। मतलब कि यहाँ पर हमें विरोधाभास प्राप्त हो रहा है। तो फाइनली हमारा सिद्ध हो जाएगा कि करनी तीन एक अपरिमेय संख्या है और ये आपका प्रूव हो जाएगा। तो इस प्रकार से इन सवालों को हल करा जाता है। चलिए अब हम बढ़ते हैं उदाहरण दस की तरफ। तो देखिए हमें उदाहरण दस दिया है, दर्शाइए कि पाँच ऋण करनी तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो सबसे पहले स्टेप क्या होगी, हम हम मान लेते हैं, हम यहाँ पर लिखेंगे मान लेते हैं कि पाँच ऋण करनी तीन एक परिमेय संख्या है। यदि इनको हल करने पर यदि ये इनका मान परिमेय संख्या के रूप में नहीं आएगा तो सिद्ध हो जाएगा कि पाँच ऋण करनी तीन एक अपरिमेय संख्या होगी। अब परिमेय संख्या की शर्त क्या होती है, परिमेय संख्या को हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। मतलब कि हम पाँच ऋण करनी तीन को ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां ए और बी से अभाज्य पूर्णांक है तथा जो बी का मान है शून्य के बराबर नहीं होगा। तो अब हम करते क्या है, हम यहाँ से पक्षांतर करते हैं। तो हम यहाँ से है ना ऋण करने तीन का पक्षांतर इधर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच ए बटे बी का पक्षांतर हम बाएं तरफ करते हैं, इधर धन का है तो बाएं तरफ आकर भी ऋण का हो जाएगा बराबर से, इधर ऋण करनी तीन ऋण का है, है ना, तो यहाँ इधर साइड आकर भी धन का हो जाएगा। अब हम करनी तीन को इस प्रकार भी लिख सकते हैं, करनी तीन बराबर से पाँच ऋण ए बटे बी। तो करनी तीन बराबर से यहाँ पर हम लघुत्तम ले लेंगे, तो लघुत्तम आएगा इसका बटे हर में बी, यहाँ पर बटे में एक है, एक में बी का गुणा होगा तो बी आएगा, बी का गुणा जब पाँच से होगा तो क्या आएगा पाँच बी माइनस यहाँ पर बी एक कम बी और एक में ए का गुणा होगा तो क्या आएगा ए आएगा। तो यहाँ पर करनी तीन का मान क्या आ गया है पाँच बी ऋण ए बटे बी। तो यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर आपको पता है कि जो करनी तीन क्या है, इससे पहले हमने सिद्ध कर चुके हैं कि करनी तीन क्या होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। जब करनी तीन एक अपरिमेय संख्या है, याली संख्या जब अपरिमेय है तो इसके बराबर में वाली संख्या है, मतलब ये वाली संख्या भी अपरिमेय होगी। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं, चूँकि करनी तीन एक अपरिमेय संख्या है इसलिए जो पाँच बी ऋण ए बटे बी जो संख्या है वह भी अपरिमेय होगी। तो इस प्रकार से दोनों के मान अपरिमेय हो गए, तो मतलब पाँच ऋण करनी तीन भी एक अपरिमेय संख्या हो जाएगी, क्योंकि हमें यहाँ पर विरोधाभास प्राप्त हो रहा है कि ये जो संख्या है परिमेय संख्या नहीं है। तो इस प्रकार से हमारा जो सवाल है वह प्रूव हो जाएगा। तो इस प्रकार का आपको सवाल करना था। अब चलिए हम बढ़ते हैं उदाहरण ग्यारह की तरफ। तो आप यहाँ पर देखिए उदाहरण ग्यारह में हमें दिया है, दर्शाइए कि तीन करनी दो एक अपरिमेय संख्या है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मान लेंगे कि तीन करनी दो एक परिमेय संख्या है। यदि हमें इसका विरोधाभास प्राप्त होगा मतलब कि ये अपरिमेय संख्या हो जाएगी, यह सिद्ध हो जाएगा। तो हम करेंगे क्या, यदि ये है ना, आपको पता है परिमेय संख्या को हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर तीन करनी दो को हम ए बटे बी के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहाँ ए और बी क्या है, से अभाज्य पूर्णांक है तथा बी का मान जीरो के बराबर नहीं हो सकता। तो अब हम यहाँ से करनी दो का मान निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे करनी दो बराबर से ए बटे तीन का जब है ना, तीन जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, तीन वी हो जाएगा। करनी दो बराबर क्या गया है, ए बटे तीन वी. और जैसा कि आपको पता है कि करनी दो भी एक अपरिमेय संख्या होती है, तो जब ये ये संख्या अपरिमेय है तो ये वाली संख्या भी अपरिमेय होगी, क्योंकि ये इसके बराबर में है। तो हम यहाँ पर नीचे लिख देंगे, चूँकि करनी दो एक अपरिमेय संख्या है इसलिए ए बटे तीन बी भी परिमेय अपरिमेय होगी। अब जब दो ये दोनों अपरिमेय संख्या है, मतलब कि जो आपको तीन करनी दो दी गई थी वह भी अपरिमेय संख्या हो जाएगी। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं अतः तीन करनी दो एक अपरिमेय संख्या है, और इस प्रकार से आपका उदाहरण जो है वह प्रूव हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने आज के इस वीडियो में तीनों उदाहरणों को अच्छे से समझ लिया है। उम्मीद आप सभी को अच्छे समझ में आ गया होगा। किसी प्रकार दिक्कत आए तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी प्रश्नावली एक दशमलव तीन के सारे सवालों को सोल्व करेंगे। तो मिलते हैं हम उस तो मिलते हैं हम आपको उसके नेक्स्ट वीडियो। तो तक के लिए जय हिंद, जय भारत।